So hello friends, welcome back to the channel Technical Bragu तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताऊँगा Redmi Note 10 स्मार्टफोन के बारे में दोस्तो Redmi Note 10 सीरिज के regarding Twitter पर Google पर और भी काफी सारी जगे भरबर के लिक्स आ रही हैं और उनके according confirm में Redmi Note 10 स्मार्टफोन 4G होगा दोस्तो लूबी बिंग ने अभी Twitter पर एक Post Create किया था जिससे आप लोग इसकी Design और Build Quality को देख सकते हो और दोस्तो पिछली वीडियो में आपको मैंने बताया था Redmi Note 10 Pro के बारे में और बताया था ये स्मार्टफोन 5G होगा बट दोस्तो ये जो Redmi Note 10 स्मार्टफोन है ये 4G होगा तो इस वीडियो में आपको Redmi Note 10 4G स्मार्टफोन के features और Indian pricing launch date के बारे में बताऊँगा बट उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो इसके features के बारे में बात करते हैं तो इस phone के अंदर आपको 6.67 इंची की Full HD Plus IPS डिस्प्ले विद पंच ल कट आउट डियन के साथ मिलेगा और ये डिस्प्ले 128 side refresh rate को सपोर्ट करेगा और डिस्प्ले पर कॉर्लिंग गोडिला गिलास 5 की protection मिलेगी और इसमें आपको side mounted fingerprint scanner का सपोर्ट मिल जाएगा तो definitely डिस्प्ले की quality आपको काफी अची कासी मिल जाएगी दोस्तो इसके processor की बात करते हैं तो इस phone की अंदर आपको Qualcomm Snapdragon 732G का chipset मिलेगा और इस phone का starting variant होगा 6GB 64GB और इसके camera's की बात करते हैं तो back side में आपको quad camera setup मिलेगा primary sensor होगा 64 megapixel का और साथ में 13 megapixel का wide angle lens 2 megapixel का depth sensor and 2 megapixel का micro lens मिल जाएगा और print side में 20 megapixel का selfie camera मिलेगा दोस्तो इसकी battery की बात करते हैं तो ये smartphone 50-50 mh की battery के साथ आएगा और ये 33 watt के fart charging को support करेगा और बताये जा रहा है कि इस phone के box में आपको charger नहीं मिलेगा इनकी अलावा 3.5 mm का audio jack और type C port का support मिल जाएगा और finally दोस्तो इसकी pricing की बात करते हैं तो दोस्तो आपको पता होगा Poco का एक smartphone launch हुआ था Snapdragon 732G के साथ जिसकी price रखी गई थी around 16-17,000 तो मुझे लगता है कि इस smartphone की price इंडिया के अंदर around 15,000 होगी और दोस्तो मैंने आपको पहले बताया था कि Redmi Note 10 Series 20 फरवरी तक चाइना के अंदर launch होगी उसके बाद ये फरवरी के light तक इंडियन मार्केट में आपको मिल जाएगी तो दोस्तो इस phone को लेकर आपकी क्या expectation है ये आप लोग मुझे comment section में बता सकते हैं तो बस इस वीडियो में बस इतना ही आयोब कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो इसको like, share, channel को subscribe करके bell icon को press कर लीजे तो मैं मिल दाऊंगा आपको next video में, thanks for watching